Swing trading एक ऐसा ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी है जहां पर आप कहीं पर आप 10 लाख 5 लाख रुपए का एफडी करते हो ना, तो यहाँ सिर्फ आप दस हज़ार रुपये लगाकर उतना इंटरेस्ट पा सकते हो जितना 10 लाख रुपए में आपको एफडी में इंटरेस्ट मिलता है। वो सिर्फ दस हज़ार लगाकर आप swing trading में कमा सकते हो। मेरी बात ध्यान से सुनना, जो आप 10 लाख रुपए एफडी में रखे होगे ना, जो आपको इंटरेस्ट आता होगा ना, अगर आप swing trading में दस हज़ार रुपये लगा दिए और बड़ा ध्यान से मेरे वीडियो को पूरा देखकर समझ कर स्ट्रेटेजी को फॉलो कर कर लगा दिए ना, तो 100% आपको उतना ही ब्याज मिल जाएगा बड़ी आसानी से। लेकिन बिना मेहनत के यहाँ कुछ नहीं मिलता। मैं पहले बोलता हूँ, बिना मेहनत के कुछ नहीं मिलता। आपको अपनी मेरी जो मैं पढ़ाऊँगा वो स्ट्रेटेजी समझना होगा, आपको पूरा वीडियो में देखना होगा और पूरे वीडियो में देख के यूनिकली पकड़ना होगा कि swing trading है क्या और कैसे मैं इनकम कर रहा हूँ। क्योंकि swing trading मुझे बहुत पसंद है दोस्तों, मैं खुद करता हूँ और बहुत अच्छा है। इसमें ज़्यादा मुनाफा है, समय लगता है लेकिन ज़्यादा मुनाफा है। सबसे पहले हम समझेंगे कि swing trading होता क्या है। देखो, सबसे पहले मैं क्लासीफाइड करूँगा सारे ट्रेडिंग को। यहाँ पर मैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरा नोट्स लगा हुआ है, मैं आपको समझाता हूँ दोस्तों। सबसे पहला होता है स्कैल्पिंग ट्रेडिंग। अब ये बड़ा पॉपुलर है दोस्तों। रीज़न क्या है ना, आप एक मिनट में मुनाफा निकाल सकते हो ट्रेडिंग करके, लेकिन ये इतना आसान नहीं है। इसमें फेमना की बहुत सारे इंडिकेटर यूज करते हैं लोग और इसमें बहुत एक्सपर्ट होना पड़ता है। मैं पहले बता देता हूँ, इसमें बहुत एक्सपर्ट होना होता है, क्योंकि एक मिनट के चूक से अगर आपका इंटरनेट सही नहीं चल रहा है, जो वास्तविकता है मैं बता रहा हूँ आपको, अगर आपका इंटरनेट सही नहीं चल रहा है या आपने कुछ एक दो मिनट इधर टाइम निकाल दिया, आप चूक जाओगे, आप लॉस की तरफ मूव कर जाओगे। बहुत बारीक एक दो मिनट का ही फ्रेमिंग में ये काम चलता है दोस्तों, तो इसको बोलते हैं स्कैल्पिंग ट्रेडिंग। ठीक है, दूसरा हमारा आपको दिखाई दे रहा होगा जिसे बोलते हैं इंट्राडे ट्रेडिंग। दोस्तों इंट्राडे ट्रेडिंग क्या होता है? एक ही दिन में खरीदना और एक ही दिन में सेल कर देना। प्रॉफिट मुनाफा इसी के बीच में होता है दोस्तों। और इंट्राडे का सबसे अच्छा एक चीज़ है कि आप पर डे कुछ कमा सकते हो, लेकिन इसकी बुराइयां भी बहुत सारी हैं, क्योंकि जब ये अप ट्रेंड होता है ना तभी कमा सकते हो, जब डाउन ट्रेंड होगा ना बहुत रिस्की होता है दोस्तों। चाहे आप कॉल ले लो चाहे आप पुट ले लो, बहुत रिस्की होता है। ऑप्शनल ट्रेडिंग भी मैं आपको बताऊंगा, बहुत रिस्की होता है। इसके बाद आता है B T S T, buy today sell tomorrow. देखो दोस्त, बी टी एस टी होता है बाय टुडे सेल टुमारो। बात समझना, यहाँ पर हम डिलीवरी का ही बटन यूज करते हैं। अगर सबसे बड़ा कंफ्यूजिंग ये होता है, लोग ढूंढने लगते हैं कि बी टी एस टी का अब बटन कहाँ मिलेगा, मेरे ग्रो पे या मेरे एंजल पे या मेरे अपस्टॉक्स पे कहाँ मिलेगा? नहीं, डिलीवरी वाला ही। ये थिंकिंग में है आपके, बाय बीटीएसटी में खेल रहा हूँ, मतलब आज मैं बाय करूँगा और कल मैं इसे सेल कर दूंगा। इसमें जो इसकी स्ट्रेटेजी होती है ना, बहुत यूनिक होती है। यूनिक क्यों होती है? इसमें बहुत से इंडिकेटर यूज होते हैं और इसका भी Swing trading से ही थोड़ा सा ताल्लुकात बनता है दोस्तों। तो तीसरा, चौ, सॉरी दोस्तों, चौथे में आते हैं जिसका नाम है swing trading, few days and even few weeks. दोस्तों ये मेरा फेवरेट है, बहुत फेवरेट है, क्योंकि आप आज ट्रेड लिया है तो आज आपको बेचना नहीं है, आपको बहुत परिश्रम नहीं करना, आराम से घूमिए, क्योंकि आपको मालूम है आपने अच्छा स्टॉक सेलेक्ट किया है, आपने पूरी स्ट्रेटेजी बनाई है, आपने पूरा इंडिकेटर देखा है, उसका प्रॉफिट लॉस देखा है, सारा चीज़ देखकर आपने उसे बाय किया है, आपको भरोसा है कि ये ऊपर जाएगा। इस ट्रेडिंग को ना Swing trading बोलते हैं। मतलब ये आपको सात दिन और दस दिन के अंदर दोस्तों अगर एक रुपया है ना तो यहाँ तक कि ये बीस रुपये दे देता है, एक रुपये का बीस रुपये भी प्रॉफिट दे सकता है Swing trading में, इतना पावरफुल है। स्कैल्पिंग, इंट्राडे ट्रेडिंग और बीटीएसटी इतना पावरफुल नहीं है, इतना बड़ा इंटरेस्ट नहीं देगा। अगर आपने एक रुपये का शेयर खरीदा है ना तो दस रुपये में बिकने में उसमें बहुत, मतलब मैं तो ना के बराबर मानता हूँ, बहुत दिक्कत आने वाली है, क्योंकि आपको उसके लिए बहुत बड़ा कैपिटल भी देना पड़ेगा ना। लेकिन Swing trading में ऐसा नहीं है, छोटा कैपिटल और बड़ा मुनाफा, मतलब दस रुपये का शेयर होगा वो, मात्र एक शेयर दस रुपये का होगा, वो बीस रुपये चला जाएगा Swing trading में। सोचो, मतलब दुगना प्रॉफिट हो सकता है हमको, हफ्ते में में भी हो सकता है या दस पंद्रह दिन में, जो भी। हम मोस्टली इसको पंद्रह या पंद्रह दिन लेके चलता हूँ मैं, पंद्रह दिन तो मैं मिनिमम लेके चलता हूँ दोस्तों, जो मेरी थॉट है, मेरा सोच है, जिस पे मैं बेनिफिट उठाता हूँ। उसके बाद ये पोजिशनल ट्रेडिंग। देखो दोस्तों, पोजिशनल ट्रेडिंग थोड़ा सा, अब ये क्या होता है ना दोस्तों कि आपने ले लिया और आप, मतलब आप समझ लो कि आप छः महीने के लिए भूल जाओ उस पैसे को, सिक्स मंथ के लिए, उस तरह की ट्रेडिंग होती है। ये मोस्टली कंपनी के प्रॉफिट और लॉस पर ही बनाया जाता है। इसमें टेक्निकल हम कम देखते हैं, कंपनी का प्रॉफिटेबल ज़्यादा देखते हैं। जैसे पॉलिटिकल में क्या आने वाला है, उस कंपनी के जो सीईओ हैं वो कहाँ से ताल्लुकात रखते हैं, वो किस कंपनी से पहले आए हैं या उन्होंने किस कंपनी को बाय करने वाले हैं, इन सब चीज़ों पे हम ध्यान रखकर पोजिशनल ट्रेडिंग लेते हैं दोस्तों। शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग भी समान है, वही समय लगता है, लेकिन थोड़ा ज़्यादा समय लग होता है। शॉर्ट टर्म्स इसको ट्रेडिंग बोलते हैं। मिड टर्म ट्रेडिंग दोस्तों, मिड टर्म ट्रेडिंग ऐसा होता है ना कि हमको पैसा चाहिए, समझ लो ये मैंने नब्बे दिन लिखा है, तीन महीने लिखा है, लेकिन मोस्टली इसमें लोग एक एक साल तक पैसा छोड़ देते हैं, वन वन ईयर टू ईयर तक छोड़ देते हैं। इसमें बहुत बड़ा ग्रो होता है। अगर दस रुपये का शेयर है, हो सकता है कि अगर आपने मिड ट्रेडिंग में छोड़ दिया ना तो एक रुपये का शेयर तीन सौ रुपये हो जाए। सोचिए दस रुपये का शेयर अगर तीन सौ रुपये हो गया तो तीन लाख रुपये बन सकते हैं। तीन लाख रुपए का प्रॉफिट एक साल के अंदर आपको मिल सकता है। आपने मान लीजिए, मान लीजिए आपने पचास हज़ार लगाया तो ये पचास हज़ार हो सकता है आपका तीन लाख बन जाए मिड टर्म ट्रेडिंग में, तीन लाख चार लाख बन जाए एक साल डेढ़ साल में, क्योंकि बहुत बड़ा टर्म्स है। और इसी देखो दोस्तों जितना ऊपर वाला है ना उसमें सब में छोटी छोटी स्कैल्पिंग ट्रेडिंग में बहुत कम मार्जिन है, मैं आपको रियलिटी बताता हूँ। उसके बाद इंट्राडे ट्रेडिंग में उससे कम मार्जिन है, उससे कम मतलब आपने एक रुपये लगाया तो स्कैल्पिंग ट्रेडिंग में आपको तीस पैसे, चालीस पैसे, पचास पैसे का मुनाफा होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा है तो आप एक दिन में दस हज़ार पाँच हज़ार रुपये कमा लेंगे। इंट्राडे ट्रेडिंग में आप वही एक रुपये का शेयर ले रहे हो तो समझो कि आप एक रुपये ऐसे और कमा लोगे। बी टी एस टी में भी उसी तरह का एक और डेढ़ रुपये में चले जाओगे। Swing trading में ही आप पाँच पे जाओगे। यहीं से हमारा ग्रोथ चालू होता है, क्योंकि अगर आपको कुछ बड़ा करना है तो बड़ा रिस्क लेना ही पड़ता है। और मैं तो बोलूँगा कि swing trading, positional trading, short trading और मिड टर्म ट्रेडिंग ये सबसे बेहतर है। एक आम इंसान है ना, अगर उसको चाहिए कि वो अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहता है, दस पचास लाख रुपए इकट्ठा करना चाहता है, आराम से ज़िंदगी जीना चाहता है, तो स्कैल्पिंग ट्रेडिंग इतना आसान नहीं है। आप पैसा लॉस कर सकते हो, बहुत पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। लेकिन अगर आपने swing trading समझ लिया, पोजिशनल ट्रेडिंग समझ ली, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग समझ लिया और मिड टर्म ट्रेडिंग समझ लिया ना, तो आपकी ज़िंदगी कहीं दूर नहीं है। आप आसानी से अपनी ज़िंदगी पा सकते हो, अपने घर, सपना, महल, गाड़ी सब पूरा कर सकते हो मेरे भाई। चलो तो मैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए मैंने आपको इसकी परिभाषा बता दी। अब हम चलते हैं स्क्रीन पे, जहां आपको मैं समझाऊंगा सबसे पहले swing trading के बारे में। ट्रेडिंग इंट्राडे ट्रेडिंग से एकदम अलग है, इस बात का ध्यान रखिएगा, दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। दूसरी बात मैं करूंगा कि swing trading में, जब swing trading में कोई हम स्टॉक खरीदते हैं तो 10 से 15 दिन तक रखते हैं। मैं तो कम से कम 30 दिन तक रखता हूँ, 30 दिन के बाद उस शेयर को या स्टॉक को सेल करता हूँ, जो दूसरी बात है। और हमारी तीसरी बात जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ, तीसरी बात यह है कि जो भी हम स्टॉक को देखते हैं वो 30 मिनट के फ्रेमिंग के एबव देखते हैं। मतलब 30 मिनट के अंदर देखेंगे तो इंट्राडे में चले जाएंगे। आपको 30 मिनट के टाइमिंग फ्रेम के बाहर मतलब ज़्यादा देखना होगा आपको swing trading के लिए दोस्तों। अब चौथी बात, सबसे बड़ी बात है कि स्टॉक, सबसे पहले हम swing trading में सबसे पहले ना हम स्टॉक सिलेक्शन करते हैं। अब स्टॉक सिलेक्शन कैसे करते हैं ये बहुत बड़ी बात है, मैं जो आपको ले आके बताऊंगा स्क्रीन में। चौथी बात है जो कि सबसे पहले हम स्टॉक, मतलब कौन सा स्टॉक अच्छा होगा, कौन सा स्विंगिंग आगे बढ़ेगा, कैसे हम सेलेक्ट करते हैं। पांचवा है कि हम swing trading में रिस्क मैनेजमेंट कैसे करते हैं।
रिस्क मैनेजमेंट मतलब रिस्क मैंने स्टॉप लॉस कैसे लगाते हैं, कहाँ पर स्टॉप लॉस लगाएंगे कि हमें नुकसान कम हो। लेकिन swing trading में मैं बताऊं तो नुकसान होने के चांसेस कम रहते हैं, लेकिन फिर भी क्योंकि swing trading में एक बहुत बड़ा खतरा रहता है, क्योंकि कल की स्ट्रेटेजी में क्या है कोई नहीं जानता है। इंट्राडे में थोड़ा समझ भी सकते हैं, लेकिन अगर swing trading में ना आ, कल सरकार गिर जाए, गवर्नमेंट गिर जाए, चुनाव कहीं हो और वो गवर्नमेंट गिर जाए, ऐसी चीज़ें आ जाती हैं तो बहुत तेज़ी से स्टॉक नीचे जा सकता है। हो सकता है ऑपरेटर यूज कर रहा हो। इन सब बातों से बचने के लिए ना स्टॉप लॉस लगाना बहुत ज़रूरी है, रिस्क मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी है swing trading में, क्योंकि आप एक महीने के लिए पैसा उसमें इन्वेस्ट कर रहे हो, एक महीने के लिए, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बहुत बड़ा रिस्क आ सकता है। तो इसलिए रिस्क मैनेजमेंट करना बहुत अच्छे से आपको आना चाहिए। हम क्या करेंगे, मैंने पहले बोला था हम स्टॉक सिलेक्शन करेंगे, कौन सा स्टॉक अप ट्रेंड में है। और मैं एक बात और क्लियर करना चाहता हूँ, मैं जो बता रहा हूँ ये सब इक्विटी के बारे में बता रहा हूँ, मैं ऑप्शनल ट्रेडिंग के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। मैं आने वाले कल में ऑप्शनल ट्रेडिंग के बारे में बताऊँगा, लेकिन अभी बात कर रहा हूँ मैं सिर्फ इक्विटी स्टॉक के बारे में। तो अब देखिए, सबसे पहले हम स्टॉक सिलेक्शन, सिलेक्शन कैसे करते हैं। सबसे पहले हम N S E B S E का साइट खोल लिया, यहाँ जाएंगे मार्केट लिखा होगा, यहाँ प्री ओपन मार्केट पे क्लिक करेंगे। ऐसे आप देखिए, जैसे ही प्री ओपन मार्केट पे क्लिक करेंगे इतने सारे स्टॉक आ जाएंगे। निफ्टी के 50, इसमें 50 स्टॉक जो बहुत अच्छे स्टॉक है, जिन्होंने हमेशा ग्रोथ दिया है अभी फ़िलहाल में, उन सब के नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं। तो यहाँ पर आप किसी भी, अ, रेंडमली उठाकर चेक कर सकते हैं। अब चेक कैसे करेंगे, सबसे पहले मान लीजिए मैं टाटा मोटर्स को उठा लेता हूँ। टाटा मोटर्स मैंने उठा लिया, टाटा मोटर का शेयर मैं ले आता हूँ, गूगल पे लिखता हूँ टाटा मोटर शेयर। जैसे ही आप टाटा मोटर शेयर लिखेंगे दोस्तों ना, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, आप कोई भी शेयर ले सकते हैं और सारे शेयर को चेक कर सकते हैं। सबसे पहले देखिए मैक्सिमम इसका था, अभी देखिए दोस्तों ये अप ट्रेंड में है, आपको दिखाई दे रहा है, देखिए ये अप ट्रेंड चल रहा है। अगर मैं और अप ट्रेंड देखते कैसे हैं, मैक्सिमम पैसा हमको एक मंथ के लिए इसमें डालना है, एक महीने बाद हमें पैसा ड्रॉ करना है, तो हम कैसे करेंगे। फिर भी हम 5 ईयर देखते हैं, देख रहे हैं कि 5 साल से ये ऊपर की तरफ जा रहा है, मतलब इसका मूविंग है, ये ऊपर की तरफ मूव करेगा दोस्तों, 100% हमारा पैसे को ग्रो में डालेगा। ये तो श्योरिटी हमें हो गई। ये देखिए एक साल से बढ़ रहा है, लेकिन हम मोस्टली देखेंगे आपको 6 मंथ का। सबसे पहला 6 मंथ में 6 महीने में इसने पैसा ग्रो किया है। देखिए 6 महीने के भीतर इसने 100 क्या 150 रुपये तक, 200, मेरे ख्याल से 200 रुपये का इंक्रीमेंट दिया है 6 महीने में। सोचिए अगर आपने इतना लगाया होता 200 रुपये का फ़ायदा होता आपको।
अब सब देख रहे तो 550 से 707 रुपये चला गया। बहुत सोचने वाली बात है। तो मैं एक स्टॉक के बता रहा हूँ, ऐसे बहुत सारे मल्टीपल स्टॉक हैं दोस्तों। तो अब छः महीने पे ग्रोथ दे ही रहा है, ये देगा हंड्रेड परसेंट, मैं बोलता हूँ ये हज़ार भी चला जाएगा। अब देखिए दोस्तों, मैंने हम महीने भर लगाना है तो महीने में देखिए हमको इसने मैं बोला था ना, महीने में आपको सौ रुपये डेढ़ सौ रुपये स्विंग से मिल जाता है अगर आप दिमाग लगाए तो। तो मैं पहले बता रहा हूँ स्टॉक को चेक करेंगे कि कौन सा हमारा अप ट्रेंड में या डाउन ट्रेंड में है। हम स्टॉक इक्विटी में पैसा लगा रहे हैं, इसलिए हम कोशिश करेंगे कि अप ट्रेंड में ज़्यादा हमें मिले। तो देखिए यहाँ पर हमें मिल चुका है कि अप ट्रेंड की तरफ मूव कर रहा है दोस्तों। अब हमें ये शेयर मिल गया। अब देखिए हमें और हमें वन डे फाइव, देखिए वन डे में लॉस है, लेकिन हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि वन डे से हमें कोई मतलब नहीं है, फाइव डे से भी हमें कोई मतलब नहीं है, वन मंथ से हमें मतलब है। दोस्तों बावन वीक मतलब बावन वीक में कम से कम उसका क्या ग्रोथ है हमें देखना होता है swing trading में। बावन वीक का स्ट्रैटेजी देखना होता है, फिफ्टी टू वीक, ठीक है। अब हम आते हैं यहाँ पर, जो ये मैं 52 इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये एक रिकमेंडेडली लिखा हुआ है गूगल पर और बहुत सारे आपके जो एक्सपर्ट उन्होंने बताया कि ये बावन वीक का, लेकिन मैं मोस्टली पाँच छः हफ्ते का ही लेता हूँ, बावन वीक नहीं जाता हूँ क्योंकि एक्चुअल में मेरे पाँच छः हफ्ते एक महीने का ही मुझे बाय और सेल करना होता है। अब उसके बाद हम आते हैं टाटा मोटर के शेयर पे, जो मैं थोड़ा खोल के पहले से रखा था। अब देखिए यहाँ पर आपको समझ आ गया कि तो अप ट्रेंड चल रहा है। देखिए अप ट्रेंड, अब देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने बोला था फ्रेमिंग। दोस्तों यहाँ देखेंगे ना फ्रेमिंग होता है, ये देखिए फ्रेमिंग, ये तीस सॉरी ये तीस सेकेंड हो गया। हमको, हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए जो फ्रेमिंग वो तीस मिनट से एबव होना चाहिए हमारा फ्रेमिंग जो होगा। यहाँ देखिए सेकेंड टाइमिंग लिखा है, टाइम फ्रेमिंग जो मैंने बताया था आपको वो टाइम फ्रेमिंग थर्टी मिनट से एबव होना चाहिए। आप हमेशा चेक करिएगा तो थर्टी मिनट से एबव टाइम फ्रेमिंग में सारा काम होना चाहिए, ठीक है। अब, अब यहाँ पर भी हम थोड़ा चेक करते हैं, हम थोड़ा इंडिकेटर का यूज कर लेते हैं। हम यहाँ लिखते हैं मूविंग, मूविंग एवरेज सिंपल, हम इसे क्लिक करते हैं। देखिए दोस्तों मूविंग एवरेज सिंपल आ गया है हमारा। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे ना तो यहाँ पर आपको सारा कुछ समझ आएगा। देखिए नीचे भी आ गया है और ऊपर भी, ठीक है। अब सबसे पहली बात दोस्तों यहाँ देखिएगा, ये हम इसको लेते हैं सबसे पहले वन मंथ में लेते हैं सर, उसको लेते हैं हम वन मंथ में लेते हैं दोस्तों। तो वन मंथ देखिए ये हमारा मूविंग कर रहा है, मतलब हमें यहाँ पर पॉइंट मिला हुआ है टाटा मोटर्स में। हमको सितंबर 2001 सितंबर 2020 को टाइम मिला हुआ था कि आप यहाँ पर बाय करते तो यहाँ पर ये अपॉर्चुनिटी देता आपको खरीदारी करके प्रॉफिट जाने का। मतलब एक अगर हम तीन अगस्त को खरीदते तो आज तीन अगस्त में सत्रह था और आज के टाइम पर ये मतलब 2023 में पाँच सौ रुपये का ग्रोथ कर चुका है। Swing trading की तरह हम देखें तो देखिए यहीं पर से यहीं पर लाके हम सेल कर देते तो भी तीन सौ रुपये का प्रॉफिट आपको ये दे देता, मतलब दो सौ रुपये का प्रॉफिट दे देता। तो इन समय को पकड़ने के लिए, ये टाइमिंग फ्रेम को पकड़ने के लिए मैंने मंथ चेक कर लिया। मंथ के बाद मैं जानता हूं कि मुझे जाना है वीक में। अब मैं वीक में चला गया। अब वीक में मैं देख रहा हूं, यहां देखिए, यहां पर मैं देख रहा हूं वीक में, ये देखिए पॉइंट, इस पॉइंट में मुझे परचेज करना था। अभी परचेज करना सही नहीं है क्योंकि ये अप ट्रेंड की तरफ है, बहुत ऊपर गया है। अब जब तक नीचे नहीं आएगा हम इसे बाय नहीं कर सकते दोस्तों, ठीक है। अब मैं टाइमिंग फ्रेमिंग बता रहा हूं आपको। देखिए यहां पर देखिए डे, वन डे, और मोस्टली मैं जो परचेज करता हूं वो आप देखिए 45 मिनट भी ले सकते हैं, 45 मिनट का ट्रेंड ले सकते हैं। ये हफ्ते भर के अंदर आपको प्रॉफिट दे देगा। जैसे मान लीजिए ये मैंने पॉइंट लिया और मैं इसे कर लेता हूं और मैं यहाँ पर देखता हूं और मैं यहाँ से खरीद के यहाँ पर सेल कर दूंगा। आप समझ रहे टाइमिंग फ्रेम है, बस टाइम पे हमको लेना है, उस टाइम पर उसे बेचना है दोस्तों, और हमें स्टे बना के रखना होगा। तो इस तरह हम बाय और सेल करके अपना Swing trading में पैसा कमा सकते हैं। मैं इक्विटी के बारे में बता रहा हूं आपको, मैंने सिंपली बताया, ये आपको समझ आ गया होगा कि Swing trading में कैसे हम स्टॉक सिलेक्शन किए। स्टॉक हमारा हमेशा अप ट्रेंड होना चाहिए। दूसरा बात कि थोड़ा स्टॉक अच्छा हो, पेनी स्टॉक मत लीजिएगा, थोड़ा रिस्की होता है। अच्छा स्टॉक लीजिएगा क्योंकि आपको प्रॉफिट चाहिए, एक्यूरेसी बढ़ जाती है। अब मैंने आपसे पहले ही बोला था कि रिस्क मैनेजमेंट कैसे करें दोस्तों। अब देखिए, अगर मैं यहाँ पर इस पॉइंट पर अगर लेता हूँ, मुझे मान चल गया नीचे चला गया था, अब यहाँ से मैं यहाँ पर कभी बाय नहीं करूँगा, इस पॉइंट पर कभी बाय मैं नहीं, मैं बताता हूँ आपको। ये देखिए, मान लीजिए ये है, मैं 45 का लेता हूँ, यहाँ ले लिया मैंने। अब देखिए दोस्तों, मैं इस पॉइंट पे कभी बाय नहीं करूँगा जब तक ये अप नहीं होगा। ये इस पॉइंट पे मैं बाय करूँगा, यहाँ पर मैं बाय करूँगा तो यहाँ पर मैं लूँगा, ठीक है। मैं 671 पर इसे बाय करूँगा, ठीक है। जब 671 पे मैं बाय करूँगा तो मैं यहाँ पर आपको स्टॉपलॉस लगाऊंगा, यहाँ पर दूसरे वाले कैंडल के नीचे लगाऊंगा। मतलब अगर मैंने यहाँ पर बाय किया, अगर मैं 675 पे बाय किया तो मैं अपना स्टॉपलॉस लगाऊंगा यहाँ पर, जो सबसे बड़ा कैंडल है उस पर लगाऊंगा। जो सबसे बड़ा कैंडल है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं स्टॉपलॉस लगाऊंगा। अगर आप Swing trading करें तो बड़ा स्टॉपलॉस लगा सकते हैं। मैं मोस्टली, क्योंकि मेरा एक एक्यूरेशन रहता है दोस्तों, मैं एक चार बात और बोलता हूँ, मैं आने वाले कल में स्टॉक सिलेक्शन करके बताऊंगा अभी Swing trading में आपको, तो आप मेरे वीडियो में बने रहिएगा। आप देखिए, क्योंकि मैं शॉर्ट वीडियो में सारा बताते जाऊंगा। तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, यहाँ पर स्टॉप लॉस आप लगा सकते हैं दोस्त।
यहाँ पर आपका हो जाएगा स्टॉप लॉस। तो स्टॉप लॉस लगने के बाद यहाँ से आपका ऊपर जाएगा, अगर नीचे आता है तो देन यहाँ से आप निकल जाएंगे, मतलब ये स्टॉक नीचे जाने की कगार पर है, तो खतरा हो सकता है, मे बी हो सकता है कि एकदम डाउन हो जाए, क्योंकि बहुत सारे स्टॉक होते हैं ना, बहुत मतलब धोखेबाज होते हैं। मतलब मैं बता सकता हूँ वो सीधे तीन सौ से सीधे बारह तेरह रुपये चले जाते हैं एक हफ्ते के अंदर, ऐसा भी कंडीशन आता है। तो ऐसा मत सोचिएगा, क्योंकि ऐसे ऐसे स्टॉक है ना, मैं बताऊंगा आपको, वीडियो बहुत लंबा हो सकता है, उसमें ऑपरेटर यूज कर लेता है। मैंने पहले वीडियो बना रखा था, ऑपरेटर यूज कर लेता है। तो यहाँ पर हमको इस बात का ध्यान देना होगा, हमें अच्छे शेयर और अच्छी कंपनी को पकड़ना होगा। टाटा मोटर्स एक बहुत बड़ी कंपनी है, अच्छी कंपनी है, तो यहाँ पर हम लेते हैं तो यहाँ पर हम स्टॉप लॉस लगाना होगा। अच्छी कंपनी है तो भी कुछ भी हो सकता है भाई, हो सकता है उसके सीईओ बदल जाए या कुछ घटना हो जाए, तो कुछ भी हो सकता है। यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाना बहुत ज़रूरी है, या बहुत बड़े नुकसान पे जा सकते हैं। फ़ायदा कम हो, हमें फ़ायदा थोड़ा कम ही हो, नुकसान ज़्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपके पास कैपिटल रहेगा तो आप दोबारा फिर गेम खेल सकते हो। अगर आपका कैपिटल चला गया तो बहुत बड़ी दिक्कत आ सकती है। तो कैपिटल को भी अपने सेव करना है, सबसे बड़ा दिमाग में रखो, कैपिटल को अपने सेव करना है, कैपिटल को खोना नहीं है, क्योंकि कैपिटल ही तुमको पैसा लगा के देता, देता है। तो कैपिटल को लॉस में ज़्यादा नहीं लगाना है। पैसा ना मिले, दो रुपये कट गया, हज़ार रुपये नुकसान हुआ, चल निकल जाएंगे हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमारा प्रॉफिट होगा तो होगा ही, तो प्रॉफिट तो हमको होना है, होगा तो होगा ही। हमारा ये स्ट्रेटजी है, हमने इस पर एनालिसिस किया है, हमने पूरे चेक करके प्रॉफिट उसका, उस कंपनी पर पैसा इन्वेस्ट किया है, यहाँ से वो ग्रोथ करेगा। लेकिन नहीं ग्रोथ करता है देन एग्जिट कर लो, क्योंकि अगर वहाँ से पैसा नीचे चला गया तो कैपिटल आपका जा सकता है। तो स्टॉप लॉस यहाँ पर हम लगा देंगे और देखना यहाँ के बाद ये यहाँ से फिर ऊपर की तरफ मूव कर जाता है। लेकिन देखो दोस्तों, एक चीज़ बताता हूँ, इसमें जब आप सेल लगाओ धैर्य जरूर रखना, ऐसा नहीं कि आज लगाना कल बेचने लगना, नहीं। और मैं तो कोशिश करता हूँ कि थोड़ा स्टॉप लॉस और नीचे लगाता हूँ, थोड़ा रिस्क ज़्यादा लेता हूँ मैं। तो इससे क्या होगा कि जब आप, क्योंकि बहुत बार होता है कि स्टॉप लॉस हिट करके फिर पैसा ऊपर की तरफ भागता है, तो ऐसा ना हो तो थोड़ा सा नीचे ही लगाने की कोशिश करना, एक कैंडल और नीचे चले जाना, यहाँ पर लगा देना। तो यहाँ पर लगाने, स्टॉप लॉस लगाने के बाद ये ऑटोमेटिकली धीरे धीरे धीरे, क्योंकि आपने यहाँ मेजरमेंट किया है, ठीक है, मैं वॉल्यूम का ही बताऊंगा, वॉल्यूम को भी, वॉल्यूम भी इसमें बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, वॉल्यूम तो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है दोस्तों यहाँ पर। तो मैंने क्या किया, स्टॉप लगा दिया, यहाँ से मूविंग एराइज हुआ और मैं इंडिकेटर लगा के मैं चेक कर लिया। बस सिंपली आपको यहाँ पर पैसा इनपुट कर देना है। इस पॉइंट पर आपको इंतजार करना है। आप लगाए होंगे अगर नवंबर में 20 नवंबर को, तो आपको वेट करना पड़ सकता है। हो सकता है कि आपको 28 नवंबर, 30 नवंबर, 30 नवंबर, मतलब मान के रखिए अगर आप पैसा यहाँ लगाते हैं तो ये होता है बीस और आपको तीस नवंबर तक पैसा आपका सौ रुपये या मेरे ख्याल से पचास रुपये तक का इंक्रीमेंट कर देता है। तो मजाक नहीं है, अगर एक में पचास रुपये इंक्रीमेंट कर दे तो बहुत बड़ा पोजीशन है। जिस तरह आप समझ लीजिए कि आपने सौ कस्टमर को सामान पचास रुपये का बेच दिया प्रॉफिट में, उस तरह का बात हो जाता है। आपने दुकान खोला, आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ा, लेकिन यहाँ पर कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है। आपने शेयर लिया, रखा था और जो सामान लेकर आए थे आप वो बिक गया पचास रुपये ज़्यादा में, सारा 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 आपका कस्टमर खरीद लेके चले गए। आप ये एज्यूम कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम swing trading का स्ट्रेटेजी ऐसे बनाते हैं दोस्तों। और दोस्तों मैं swing trading में अभी आपको खुद एनालिसिस करूंगा सारे शेयर का और शेयर को देता जाऊंगा। आपको अच्छा लगे तो आप उस पर बाय एंड सेल कर सकते हैं। ये आपका थॉट है, ये सिर्फ मेरा एनालिसिस होगा, मैं सीओटी नहीं दूंगा, मेरा एनालिसिस होगा, ओनली फॉर my analysis. तो अभी हम बात कर लिए, आपको मैंने बता दिया इस तरह आप स्टॉक चूज़ कर सकते हैं, इस तरह आप मूविंग एवरेज स्टॉक लगाकर आप चेक कर सकते हैं, टाइम फ्रेमिंग सेट कर सकते हैं। ये सब आप करके अपना स्टॉक swing trading में पैसा इन्वेस्ट करके प्रॉफिट कमा सकते हैं दोस्तों। तो हमारे नेक्स्ट क्लास के लिए हमारे वीडियो में बने रहिएगा।